Hello friends, welcome to my channel Sakshi family art and blog में आप सबका स्वागत है। और बताइए कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बहुत ही यूजफुल वीडियो लेकर आई हूँ फ्रेंड। तो आजकल जो भी चीज़ें खाते हैं हम लोग सारे केमिकल से पके होते हैं। तो आज मैं बहुत ही यूजफुल आई हूँ। आज के वीडियो में आप लोग देखेंगे कि कच्चे केले को बिना केमिकल के घर में कैसे पका सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, मेरे यहाँ ये केला जो आया है बिल्कुल भी कच्चा है। ये देखिए यहाँ पे कटा हुआ भी है, लेकिन एकदम टाइट लग रहा है छूने से, बिल्कुल कच्चा है। तो मैं इसे पकाने जा रही थी तो सोचा आप लोग के साथ भी शेयर कर लूँ मैं। तो ये देखिए इसे पकाना बहुत ही इजी है और बिना केमिकल के आप कैसे पका सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, इजीली तरीके से, वो मैं आज आप लोग को शेयर करने जा रही हूँ फ्रेंड। तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो आती रहती है हमारे चैनल पे, ब्लॉग्स और टिप्स, रेसिपी हर चीज़ आती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड। तो ये देखिए ये है हमारा कच्चा केला। तो इसे कुछ नहीं, बहुत ईजी से पका सकते हो आप। तो इसके लिए हमें लेना है एक मोटा कपड़ा, आप चाहे तो जूट के बोरे का भी इस्तेमाल कर सकते हो, बट मेरे पास बोरा नहीं है। तो ये देखिए मैंने एक मोटा टॉवेल, आपके पास टॉवेल होगा तो भी ले सकते हो। ये मेरा किचन टॉवेल है और ये देखिए कितना अच्छा खासा मोटे टाइप का है ये। तो बस इसे गीला कर लेना है और अच्छे से सारे पानी निचोड़ लेना है। बस ये सिर्फ गीला होना चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए इसमें। तो इस तरह से इसे सारे पानी निचोड़ के इस तरह से रख लेना है और इसमें हमें वो जो कच्चा केला है उसे अच्छे से ढक के लपेट के रख देना है बस, और कुछ नहीं करना है फ्रेंड। बस यही एक बहुत ही अच्छा तरीका है ये और बहुत ही अच्छे से पकते हैं और काले भी नहीं होते हैं। तो इसे अच्छे से इस तरह से गीला करके कपड़े में इसे अच्छे से इसे लपेट के रख देना है। और अगर आप इसे गर्मी में पका रहे हो तो आपका एक एक चौबीस घंटा में पक जाएगा और ठंडी में अगर ठंडी का मौसम है तो दो दिन लग सकता है। और बस इसे ठंडे में ही Pakaya जाता है, हर चीज़ पकाने का तरीका अलग होता है। बट इसे गीला कपड़ा में रखिए और बस जहाँ आप वहाँ रखिए जहाँ पे पंखा नहीं चलता हो, अभी गर्मी का सीज़न है तो इसे ठंडी जगह पे रख दीजिए और एक दिन बाद दो दिन बाद देखिए कितना अच्छा से पक जाएगा आपका ये केला। तो ये देखिए फ्रेंड, अभी मैं चौबीस घंटे बाद इसे पलट के देख रही हूँ तो थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, मतलब खाने लायक हो गया है। अब इसे खा भी सकते हो, बट मैं इसे एक दिन के लिए और रख दूँगी। तो ये देख देखिएगा फिर ये कितना सुंदर हो जाएगा ये केला, बिल्कुल भी कलर चेंज हो जाएगा।
और ये बिल्कुल ठंडा फ्रिज जैसा रहता है फ्रेंड। तो आप भी ये टिप्स ज़रूर आजमाना। और ये देखिए अभी मैं दूसरा दिन आपको खोल के दिखाऊँगी। तो इसी तरह से आप जब तक आपका केला ख़त्म नहीं होता आप इसी तरह से रख सकते हो। और ये देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट डे और भी येलो हो गया ये केला, कितना सुंदर से पक गया है और छूने में एकदम ठंडा फ्रिज के जैसा लग रहा है। और मेरा कपड़ा अभी तक गीला था, तो अगर आपके कपड़े पतले हैं, अगर सूख जाते हैं तो उसे भिंगा भिजा के उस पर ऊपर पानी आप छिड़कते रहना ताकि ये कपड़ा सूखे ना और आपके केले काले भी नहीं होंगे और बहुत ही अच्छे से पक जाते हैं। और ये आपके बहुत दिन तक आप इसी टिप्स को आजमा के बहुत दिन तक केले को ताज़ा भी रख सकते हो फ्रेंड। और बहुत ही अच्छा टिप्स है बिना केमिकल के घर में पकाने का केला। और ये देखिए हमारा केला पक चुका है, एकदम खाने लायक रेडी है फ्रेंड। तो फ्रेंड कैसा लगा आपको ये वीडियो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड। तो मिलती हूँ एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। आप अपना।